गुजरात जीती, पंजाब को मिली अपने ही घर में हार और इसी के साथ ipl2024 से मुंबई इंडियंस हो गई बाहर। अब आप सोच रहे होंगे भला मैच पंजाब और गुजरात के बीच हुआ, मुंबई इंडियंस कैसे बाहर हो गई? बस यही तो इस पॉइंट तालिका का गणित है और यही तो IPL की खूबसूरती है कि यहाँ पर टीमें अलग खेलती हैं और उनका परिणाम कई सारी टीमों पर पड़ता है। यहाँ पर मुंबई इंडियंस जो अपने आप को सेफ समझ रही थी, गुजरात टाइटंस की इस जीत के साथ ही अब वो पॉइंट तालिका में नीचे खिसक गई और IPL से बाहर होने का खतरा अब उस पर मंडराने लगा है। ऐसा क्यों, बात करेंगे इस वीडियो में, पूरा गणित समझेंगे, लेकिन उससे पहले जरा इस मैच का हालचाल जान लेते हैं। यहाँ पर पंजाब की ओपनिंग जोड़ी ने बेहद शानदार शुरुआत दी, जब उन्होंने मात्र 5.3 ओवर में ही बावन रनों की साझेदारी निभा दी। यहाँ सैम करन ने 19 गेंद में 20 रन बनाए और प्रभसिमरन सिंह ने 21 गेंदों में शानदार 35 रन बनाए। लेकिन बावन रन पर पहला विकेट गिरने के बाद पंजाब के बल्लेबाज इसका फायदा नहीं उठा सके और लगातार विकेट गिरते रहे, निन्यानवे पर 7 विकेट हो गए। अब आप अनुमान लगाइए कि बल्लेबाजी कितनी लचर रही। बावन पर पहला विकेट गिरता है और 99 पर 7 विकेट हो जाते हैं, यानी महज 47 रनों के अंदर 7 विकेट पंजाब के गिर जाते हैं। राइले रूसो फेल होते हैं, 9 रन बनाते हैं, जीतेश शर्मा फेल होते हैं, मात्र 13 रन बनाते हैं, लिविंगस्टोन 6 रन बनाते हैं, शशांक सिंह 8 रन बनाते हैं, आशुतोष शर्मा 3 रन बनाते हैं, हरप्रीत सिंह 14 रन बनाते हैं। वो तो भला हो बाद में हरमनप्रीत बरार का, जिन्होंने 12 गेंदों में तेज 29 रन बना दिए और टीम का स्कोर 140 के ऊपर जा सका। यह तारीफ करनी पड़ेगी गुजरात टाइटंस के गेंदबाजों की, जिन्होंने पंजाब को खुलकर के रन नहीं बनाने दिए। जहां साई किशोर ने 4 ओवर में 33 रन देकर के 4 विकेट झटके, वहीं पर मोहित शर्मा ने 2 विकेट लिए, अहमद ने 2 विकेट लिए और राशिद खान को 1 विकेट मिला। हालांकि उनकी इकोनॉमी बहुत बढ़िया रही, 4 ओवर में महज 15 रन दिए। और इस तरह से 143 रनों के टारगेट का पीछा करने उतरी गुजरात टाइटंस ने काफी सदी हुई शुरुआत दी। वो समझ रहे थे कि छोटा स्कोर खतरनाक हो सकता है, तो रिद्धिमान साहा ने 11 गेंद में 13 रन बनाए, shubmangill ने 29 गेंद में 35 रन बनाए, साई सुदर्शन ने 34 गेंद में 31 रन बनाए। यहाँ इन सबका स्ट्राइक रेट आपको भले ही कम नजर आ रहा हो, लेकिन जिस तरह की बल्लेबाजी की जरूरत थी उसी तरह की बल्लेबाजी इन लोगों ने की है, कोई रिस्क नहीं लिया। बाद में राहुल तेवतिया, जो कि इस टूर्नामेंट में लगातार मैच जिताऊ पारियां खेल रहे हैं गुजरात के लिए, उन्होंने 18 गेंदों में तेज 36 रन बना करके गुजरात टाइटंस को एक शानदार जीत दिला दी और इसी के साथ अब गुजरात टाइटंस पॉइंट तालिका में भी ऊपर पहुंच गई है। हालांकि छोटे से स्कोर को बचाने में पंजाब के गेंदबाजों ने पूरी जी जान लगा दी और इसमें वो सफल भी दिख रहे थे, जहां हर्षल पटेल ने 3 ओवर में मात्र 15 रन देकर के 3 विकेट लिए, वहीं पर लिविंगस्टोन ने 4 ओवर में 19 रन देकर के 2 विकेट लिए। लेकिन इन दोनों गेंदबाजों के अलावा पंजाब का कोई भी गेंदबाज सफल नहीं हो सका, दबाव नहीं डाल सका, जिस वजह से पंजाब इस मैच में उलटफेर करने में सफल नहीं रही। लेकिन कुल मिलाकर के यहां पर गुजरात टाइटंस को जो चाहिए था वो उन्हें मिल गया। IPL में जिंदा रहने की संजीवनी उन्हें चाहिए थी वो मिल गई, उन्हें 2 अंक चाहिए थे वो मिल गए, क्योंकि इन्हीं 2 अंक के साथ अब वो मुंबई इंडियंस पर दबाव बनाने में सफल रही है। इससे पहले मुंबई इंडियंस छठवें नंबर पर थी, लेकिन अब गुजरात टाइटंस मुंबई इंडियंस को हटा करके छठवें नंबर पर पहुंच चुकी है और निश्चित तौर पर अब गुजरात टाइटंस की निगाहें प्लेऑफ में खेलने के लिए रहेंगी। वहीं मुंबई इंडियंस पर अब बाहर होने का खतरा मंडराने लगा है।
क्योंकि अगर हम पॉइंट्स तालिका में देखें तो मुंबई इंडियंस के लिए लगातार मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। एक नजर पॉइंट्स तालिका में डालें और पूरी गणित हम समझते हैं। पॉइंट्स तालिका में राजस्थान अब भी टॉप पर है, केकेआर नंबर दो पर है, हैदराबाद नंबर तीन पर है, चेन्नई नंबर चार पर है, एलएसजी नंबर पांच पर है। इस मैच में इन टॉप फाइव टीमों पर कोई असर नहीं पड़ा। असर पड़ा तो गुजरात और मुंबई की आपस की पोजीशन पर पड़ा, जहां मैच से पहले मुंबई ने छठवें नंबर पर थी, अब वो सातवें नंबर पर पहुंच चुकी है, क्योंकि गुजरात टाइटंस ने आठ मैचों में अब चार मैच जीत ली गई और चार मैच में उनकी हार है। इस तरह से गुजरात टाइटंस के आठ नंबर हो चुके हैं और अब वो उन टीमों के साथ खड़ी हो गई है जिनके आठ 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 अंक हैं। यहां पर हम देख सकते हैं कि राजस्थान रॉयल्स, केकेआर और एसआरएच तो लगभग क्वालिफाई करने की स्थिति में है, लेकिन चेन्नई, लखनऊ और गुजरात टाइटंस ये ऐसी टीम है जिनकी आठ आठ अंक हैं। अगर बात करें मुंबई की तो यहां पर मुंबई के सात मैचों में अब भी छह अंक हैं। उनका अगला मैच राजस्थान रॉयल्स से है, जो इस टूर्नामेंट में हारना ही भूल गई है। उसने अभी तक सिर्फ एक ही मैच हारा है। इसमें अगर मुंबई इंडियंस को क्वालिफाई करना है प्लेऑफ के लिए तो उनको अपने बाकी बचे सात मैचों में से पांच मैच जीतने हैं और मुंबई इंडियंस की जिस तरह की फॉर्म है उनके लिए बहुत कठिन काम साबित हो सकता है। इसके नीचे की टीमों की तो बात करना बेकार है, क्योंकि वो टीमें लगभग बाहर हो चुकी हैं। तीनों टीमों ने आठ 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 मैच खेल लिए हैं, उनमें आरसीबी के दो अंक हैं, पंजाब के चार अंक हैं और दिल्ली के छह अंक हैं। तो यहां पर हम देख सकते हैं गुजरात टाइटंस के आठ मैच हो चुके हैं, उनको छह मैच और खेलने हैं। इन छह में से उनको चार मैच जीतने हैं और वो क्वालिफाई कर जाएंगे। भाई मुंबई इंडियंस को सात मैच खेलने हैं और इन सात में से उन्हें पांच मैच जीतने हैं, तब वो क्वालिफाई कर पाएंगे और इसके साथ ही उनका नेट रन रेट भी ठीक होना चाहिए। कुल मिलाकर के यहाँ पर मुंबई इंडियंस पर अब बाहर होने का खतरा मंडराने लगा है। गुजरात टाइटंस ने अपने आप को जिंदा रखा है। इस मैच में पंजाब वालों को मिलता है जीरो अंक, गुजरात टाइटंस को मिलते हैं पूरे के पूरे दो अंक।